इस्टार प्लस के शो नाम करण के आगे आने वाले अपिसोड में आप देखेंगे कि अबनी के घर पर हो रही है नीला मा की शोक सभाग जहां घर के सभी लोग मौजूद होते हैं लेकिन आगे कहानी में आने वाले हैं दो बड़े ट्विस्ट पहला ये कि विद्यो तवनी को फोन करके उसे डराने धमकाने की कोशिश करता है और अबनी से कहता है कि वो नील को जल्द ही मार डालेगा और फिर उससे शादी करेगा तो वहीं दूसरी ओर शोक सभा में जिसमें अबनी फिलाल बहुत डरी हुए क्योंकि उसे विदुद का कॉल आया हुए है और विदुद उसे धंकी देने फोन में डरा रहे हैं धंका रहे हैं अबनी को वो सब कुछ बता रहे हैं जो अबनी के घर में हो रहे हैं अपने घर में बैठके विदुद फोन पे बत जो कि मैं जानती हूं कि सब विदुद में किया है उसका प्लैनिंग है तो मैं उनको बचाने ही कोशिश कर रही हूं बट अब घर वालों के सामने जब इस चीज आ जाईगी या जाती है तो वो किस तरह से रियाक्त कर रहे हैं इसे देखे अपनी और घपरा जाती है जो पून पे वो सब कुच बोल रहू है जो मेरे घर में हो रहा है अपने घर में बैठ कर तो ऐसा लग रहे है कि कुछ भी हो सकता है अब बच्च कहींपर वी पूँछ सकता है और जो उसका परिवार है और जो आए पी फैमिली का सफना है वो तोट जाएगा अबनी के घर पर हाथसे में क्या हुआ और क्या सचमे पुलिस नील के पापा को गिरखतार कर लेगी ये जानने के लिए आपको करना होगा हमारी अगली अपडेट का इंतजार वॉलिवुड अपडेट्स और गॉसिप न्यूस के लिए माया पुरी कट सब्सक्राइब करना ना पुरे